Hey guys welcome back welcome back to the another video. So guys इस वीडियो में हम लोग एरे का एक प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे, merge sorted array. हमारे पास गिवन रहेगा दो Sorted Array और हमको उस सेकेंड वाले एरे को फर्स्ट वाले में मर्ज करना है। मर्ज करने के बाद एरे जो फर्स्ट वाला एरे रहेगा वो Sorted Array होना चाहिए। जैसा कि आप देख सकते हैं हमारे पास गिवन रहेगा एन एंड एम, जो ये बताएगा कि एरे वन एरे टू की साइज क्या होगी। और एट लास्ट हमारे पास एरे वन जो मर्ज होके आएगा one one two three five seven, जैसा कि आप देख सकते हैं one two three one five seven merge होके एरे वन में ऐसा आ जाएगा। और लास्ट में जो साइज ऑफ एम होगा ना वो हमारा अपेंडेड जीरो से होगा। सो हमें इस जीरो के जगह रिप्लेस करना है और ये सारे एलिमेंट, और ऐसे रिप्लेस करना है कि स्वैप करके कि ये हमारा Sorted Array के फॉर्म में आए, जैसे हमारा एरे वन है ये। ओके, सो सबसे पहले बात करते हैं इसमें इसके ब्रूट फोर्स अप्रोच के, then हम लोग ऑप्टिमाइज करेंगे। हम लोग बिना कि कोई स्पेस यूज किए हम लोग इसे सॉल्व करेंगे। हमारा ब्रूट फोर्स जो होगा वो काफ़ी सिंपल होगा। कैसे होगा चलिए देखते हैं। ब्रूट फोर्स में हम लोग क्या करेंगे, हमारे पास इसकी साइज एरे वन की एन दी गई है। अब हमारा एन कहाँ तक आएगा, जीरो। इसको अगर इंडेक्सिंग इसकी करें तो इंडेक्सिंग मेरा ये जीरो हो गया, वन हो गया, ये टू हो गया, ये थ्री हो गया, ये फोर हो गया, ये फाइव हो गया। ओके, सो अब मैं क्या करूँगा, इसकी इंडेक्सिंग zero one two. Okay, so मैं एक लूप लगाऊंगा। लूप लगाया मैं, फॉर लूप अगर लगा दिया तो हमारा आई मैं स्टार्ट करूँगा एन से। आई मेरा I is less than N plus M minus one. N plus M minus one क्यों मैं किया हूँ, क्योंकि एन देखिए, एन यहाँ पे क्या है, थ्री है, और three plus three minus one करूँगा तो फाइव आएगा। तो ये इंडेक्सिंग ऑलवेज हमारा जो है इतना, जितना हमारा एरे टू का स्पेस होगा ऑलवेज हमारा जीरो से अपेंडेड होगा एरे वन में, ये हमारा गिवन रहेगा। ओके, सो then मैं आई प्लस प्लस कर दूंगा। अगर मैं आई प्लस प्लस किया, हर बार इंक्रीमेंट किया, अब मैं क्या करूँगा, एरे ऑफ आई को, ओके, एरे ऑफ आई में यहाँ पे इंट मान लीजिए मैं एक जे नाम का वेरिएबल ले लेता हूँ, इनिशियली ये जीरो से होगा, और इसमें मैं क्या करूँगा, एरे ऑफ जे कर दूँगा। ओके, और मैं जे को इंक्रीमेंट कर दूंगा हर बार। ओके, जे प्लस प्लस कर दूंगा, और एट लास्ट क्या होगा, हमारे पास ये वाला वन फाइव सेवन क्या होगा, यहाँ पे वन आ जाएगा, यहाँ पे फाइव आ जाएगा, यहाँ पे सेवन आ जाएगा। ओके, ये अपेंड हो जाएगा। अब then ये अनसॉर्टेड है, then मैं क्या करूँगा, इसे सॉर्टिंग कर दूंगा। मान लीजिए मैं c++ यूज कर रहा हूँ, तो मैं अगर ये वेक्टर होगा तो मैं सिंपल सा मैं यहाँ पे एक कोड लिख दूंगा, sort A R R one dot begin A R R one dot end. ये क्या करेगा, हमारा एरे वन को सॉर्ट कर देगा। ओके, सो एट लास्ट जो हमारा एरे वन आएगा वो सॉर्टेड ऑर्डर में आएगा। और एक मिस्टेक और हो गया है यहाँ पे, I is less than N plus one minus one अगर लिखेंगे तो यहाँ पे हमारा ना इक्वल्स टू केस होगा, क्योंकि N plus M minus one जो है हमारा लास्ट इंडेक्स को पॉइंट करेगा, तो आई वहाँ पे भी चलना चाहिए। ओके, चलिए अब इसे Leetcode पे सबमिट करके देखते हैं क्या होता है। ओके, सो ये कोड मैं Leetcode पे अभी राइट कर चुका हूँ। ये वही कोड है जो मैंने वहाँ पे राइट किया था, एग्जैक्ट वही कोड है। ओके, सो चलिए इसे रन करा के देखते हैं। सो ये हमारा अभी पेंडिंग में है। तो यहाँ पे प्राइमरी टेस्ट केस चल गया। आप सबमिट करके देखिए, मे बी टी एल ई आ सकता है क्योंकि ये ऑप्टिमाइज नहीं है। सो देखते हैं। सो यहाँ पे ये आ, हमारा रन हो चुका है, बट हम इसे और ऑप्टिमाइज करेंगे, और वो कैसे करेंगे चलिए देखते हैं। सेकेंड जो ऑप्टिमाइज वे है उसमें मैं क्या करूँगा, मैं पॉइंटर लूँगा आई जे, ओके, आई जे के, और मैं आई को यहाँ पे एन पे पॉइंट करूँगा, एन माइनस वन पे यहाँ पे, और जे को मैं लास्ट में एरे टू के पॉइंट करूँगा, ये जे मेरा, और के को मैं पॉइंट करूँगा इधर एरे वन के सबसे लास्ट इंडेक्स पे, और के पे, के कहाँ पे रहेगा, यहाँ पे जे हमारा अगर एम माइनस वन पे कर दिए, और आई जो है हमारा एन माइनस वन पे किए, और के जो है N plus M minus one पे है। ओके, उसके बाद मैं क्या करूँगा, हमारा array of I minus one है, okay, I I sorry I जो एन माइनस वन है इसमें और इसके लास्ट वाले में जो मैक्सिमम है उसे यहाँ पे रिप्लेस करूँगा मैं। ओके, सो इन दोनों में मैक्सिमम कौन सा है, इन दोनों मैक्सिमम मेरा सेवन है। ओके, तो सेवन को रिप्लेस कर दूंगा array of array one of K से। सो यहाँ पे सेवन आ गया। अब उसके बाद रिप्लेस करने के बाद ये के मेरा डिक्रीमेंट होगा, K is equal to K minus one होगा, और मेरा जे जो होगा वो भी डिक्रीमेंट होगा, J is equal to J minus one. Okay, अगर मेरा ये इसका अगर रिप्लेस हुआ होगा एरे वन का तो आई मेरा आई माइनस वन होगा। ओके, ये कंडीशन हम लोग चेक करेंगे। सो, अभी मेरा सेवन रिप्लेस हुआ तो जे मेरा इसको पॉइंट करने लगेगा और के मेरा डिक्रीज होके यहाँ पे के आ जाएगा। Then again मेरा देखिए अब यहाँ पे आई मेरा अभी थ्री को पॉइंट कर रहा है, then अब चेक करेगा फाइव और थ्री में मैक्सिमम कौन सा है, फाइव है, आ, फिर फाइव रिप्लेस होगा। Then वैसे ही जे मेरा डिक्रीमेंट हो गया, अब जे मेरा इसको पॉइंट करने लगा और मेरा के मेरा यहाँ पे यहाँ से थ्री पे आ गया। ओके, इंडेक्स थ्री पे यहाँ पे के आ गया। अब then अब चेक हुआ कि वन और थ्री में मैक्सिमम कौन है, थ्री है, तो यहाँ पे थ्री रिप्लेस होगा और ये मेरा आई इधर आ गया, आई पॉइंट करने लगा इधर, और के मेरा ना इधर आ गया, यहाँ पे इंडेक्स टू पे पॉइंट करने लगा। अगेन अब टू और वन में कंपैरिजन होगा, कौन मैक्सिमम है, टू है, तो अब देखिए ये टू मेरा इधर रिप्लेस होगा, यहाँ पे रिप्लेस होगा, और के मेरा इसको इंडेक्स वन को पॉइंट करेगा और आई मेरा इंडेक्स जीरो पे आ जाएगा। अब देन आई अब कंपैरिजन होगा कि वन और वन में मैक्सिमम कौन सा है। अब देखिए कोई मैक्सिमम नहीं इक्वल है, देन कुछ भी हो सकता है। अगर देखिए ये डिपेंड करेगा कि आप जब भी आप कंपैरिजन करेंगे लेस देन और इक्वल्स टू और मैक्सिमम और इक्वल्स टू और ऐसा जो भी कंडीशन लगाएंगे वो उस पर डिपेंड करेगा। अज्यूम कर लेते हैं हमारा जे वाला जो है वो अपडेट होगा, तो ये वन जो है यहाँ पे अपडेट हो गया। अगेन मेरा ये जो जे हमारा जीरो हो गया, ओके। अभी जे सॉरी जे डिक्रीमेंट करेंगे माइनस वन हो जाएगा। देन मेरा क्या होगा कि आई जीरो हो जाएगा। अब उसके लिए मुझे क्या करना है कि अब आई जीरो हो गया, लूप वहीं टर्मिनेट हो गया, तो आई मेरा एक गुड प्लेस पे है, ओके। तो कैसे करना, चलिए अब इसका कोड देखते हैं Leetcode पे और उसको देखते हैं, वहाँ से हम लोग अच्छे से समझ में आएगा। सो एग्जैक्टली मैंने सेम किया है। सबसे पहले मैं क्या किया हूँ, आई को एन माइनस वन से डिक्लेयर कर दिया हूँ, जे को एम माइनस वन से एरे टू को पॉइंट करने के लिए, और के को m plus n minus one से। और देखिए जब तक मेरा I is greater than zero है, j is less than sorry greater than or equals to zero है, ओके, तब तक मेरा ये लूप चलेगा। और देखिए कोई भी एक फेल्ड हुआ, कोई भी एक फेल्ड हुआ तब यहाँ पे ये लूप टर्मिनेट हो जाएगा। सेम मैंने किया है, देखिए वो मैं इक्वल वाला कंडीशन बता रहा था, ये इक्वल्स टू पे डिपेंड करेगा कि कौन सा सेम है। सो यहाँ पे मैंने एरे और array one of I, array two of J, ये मैंने कंपेयर किया है। देन अगर एरे वन एरे वन का जो आई इंडेक्स का जो भी नंबर होगा वो अगर ग्रेटर होगा, देन मेरा क्या होगा, एरे वन ऑफ के के असाइन हो जाएगा array one of I, okay, और आई डिक्रीमेंट हो जाएगा। एल्स में उसका जे पार्ट, ओके, और लास्ट में हमारा के जो है डिक्रीमेंट होगा। अज्यूम करिए कि अगर मेरा आई जीरो को रीच कर जाता है तो ये लूप कंडीशन मेरा फॉल्स हो जाएगा, ओके, लूप टर्मिनेट हो जाएगा। अगेन अगेन हमारे पास जे वाला जे एरे टू में ऐसा कोई स्मॉल नंबर बचा हो सकता है जो यहाँ पे रिप्लेस होगा, तो हम लोग को जे को भी ट्रावर्स करके उसको भी असाइन करना है। तो सेम मैंने किया, जे जब तक मेरा ग्रेटर देन जीरो जीरो से है, ओके, तब तक मैं क्या करूँगा, एरे वन ऑफ के में array j of sorry array two of J को असाइन कर दूंगा और दोनों को डिक्रीमेंट करता रहूँगा। एट लास्ट हमारा सॉर्टेड ऑर्डर में हो जाएगा। अब इसे रन कराते हैं, देखते हैं इसका आउटपुट क्या आता है। सो, अभी से ये देखिए प्राइमरी टेस्ट केस जो है चल चुके हैं। अभी इसे सबमिट करते हैं। सो, ये भी सबमिट हो गया, ओके, ये रन हो गया। सो, इस वीडियो में इतना ही। So thank you guys.